Hello super learners, hi, how are you all. I really hope कि आप सब एकदम फिट फाइन और बढ़िया हो। टाइटल और थंबनेल देख करके आपको आइडिया हो गया होगा कि हम किस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी सारे हमारे जो लर्नर्स हैं उनका एक कंप्लेंट रहता है कि उनको मैथ्स पढ़ने में काफ़ी सारी तकलीफ हो रही है। तो यहाँ पे मैंने कुछ कॉमन से प्रॉब्लम्स लिखे हैं जिसके कारण आपको जो प्रॉब्लम हो रहा है वो हो रहा होगा। एंड uh, इनमें से कोई प्रॉब्लम हो सकता है और अगर कोई नया प्रॉब्लम होता है तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट में जरूर बताना और इनसे रिलेटेड जो सॉल्यूशन हो सकता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो ये वीडियो बहुत ही छोटा रखेंगे और क्विकली बात करते हैं कि how to score good marks in maths. अगर हमें मैथ्स में अच्छे नंबर स्कोर करने हैं तो हम किस तरीके से स्कोर कर सकते हैं। देखो पर्सनली जब मैं नाइन्थ स्टैंडर्ड में गया था, ठीक है, अभी हम टेंथ के बच्चों के बारे में बात कर रहे हैं, नाइन्थ दोनों के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन जब मैं नाइन्थ स्टैंडर्ड में गया था पहली बार जब मैंने ज्योमेट्री ये सब्जेक्ट को पढ़ाई किया था तो मैं आपको बताना चाहता हूँ मुझे मिले थे साढ़े छः नंबर, मतलब कि मैं फेल हो गया था टेक्निकली। आप अगर साढ़े छः को अगर हम सात मानते हैं तो मैं पास था, एल्स अगर आप बोलोगे तो मैं फेल हो गया था। इसके अलावा जो मेरा एम थ्री, जब मैं इंजीनियरिंग कर रहा था तो जो थर्ड सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट होता है मैथ थ्री, उसमें भी मैं काटेवर पास हूँ। काटेवर पास मतलब पासिंग मार्क्स पे पास, ठीक है। तो खुद का मेरा मैथ्स काफ़ी वीक रहा है, लेकिन मैं आज तक कभी फेल नहीं हुआ, ये बात मैं आपको बोल सकता हूँ, ठीक है। बस एक बार ज्योमेट्री में फेल हुआ था और उसके बाद कुछ एक ऐसी चीज़ को मैंने इस्तेमाल करना शुरू किया जिससे मेरी मैथ्स ठीक हो गई। मैं नहीं कहूँगा कि I am very excellent in maths, मगर मेरी मैथ्स इतनी अच्छी हो चुकी है कि मैं आपको जरूर पढ़ा सकता हूँ अगर मैं पढ़ लूँ तो। अब आपको भी क्या करना है मैथ्स में, आपको आगे जा, <coughs> जा करके आ, कोई नोबेल प्राइज तो जीतना नहीं है, अभी बोर्ड के लिए बात कर रहा हूँ, और आगे चल के अगर आपको इंटरेस्ट आता है तो that means कि आपको इस वीडियो की जरूरत ही नहीं है। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं कि क्या गड़बड़ करते हैं हम। इनमें से कोई गड़बड़ आप कर रहे होगे। देखो, जब सबसे पहला गड़बड़ जो आप करते हो वो है कि ओरली देख देख करके पढ़ते हैं। मतलब कि हम क्या करते हैं, लाइक अभी अगर मुझे मैथ्स पढ़ना है तो मैं किताब खोलूंगा, मैं बोलूंगा अच्छा अच्छा ये वाला सम ये है, इसमें इसकी वैल्यू डाली और अच्छा ये वाला सब्सटीट्यूट कर दिया और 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 इस तरीके से हम मैथ्स को पढ़ते हैं, मतलब देख देख करके। अब मैथ्स is not something जिसको आप इस तरीके से देख के पढ़ो, मैथ्स इज समथिंग जिसको आपको सॉल्व करना चाहिए, ठीक है। मैथ्स में कभी दिखाएगा लिखा हुआ लर्न बाय हर्ट? नहीं ना। तो आपको क्या करना है, केयरफुली क्वेश्चन को पढ़ना है और लिखना है। देखो यहाँ पे एक चीज और मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि मैथ्स जो है उसमें भैया प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस की कमी के कारण आपका बहुत गड़बड़ हो सकता है। तो आपको मैथ्स में प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस करनी है। कैसे प्रैक्टिस करनी है, तो आपको डेली पांच से दस सम्स जरूर करना चाहिए। अगर डेली आप पांच से दस सम पढ़ते हो तो आपको बहुत ही कम प्रॉब्लम होगा एज कंपेयर टू कोई एक ऐसा बच्चा जो हफ्ते में एक बार या दो बार तीन चार घंटे बैठ के पढ़ता है, ठीक है। अगर वो बच्चा बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट है तो शायद वो आपके बराबरी में आ जाए, मगर आप डेली पाँच या दस सम पढ़ के भी उसके बराबरी में ही रहोगे। ये इंपॉर्टेंट है। मैं खुद ही अगर पर्सनली अगर आज भी अगर मुझे मैथ्स पढ़ना होगा तो जो मेरा अप्रोच होगा वो होगा डेली पाँच से दस सम। अब इसमें मैं डिवाइड कुछ इस तरीके से करता हूँ कि मेरा जो पेपर होगा, जो भी एग्जाम मैं देने वाला हूँ, उसके सिलेबस में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप देख लो आपको जो मैथ्स का पेपर है उसका पैटर्न कैसा है वो देख लिया और उसके हिसाब से पाँच से दस सम आप करोगे। अच्छा, दूसरी बात कि बिना देखे सॉल्व करने की कोशिश करो।
यहाँ पे ये नहीं कर रहा हूँ कि कोशिश करते हो आप, मैं कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे आप बिना देखे, ठीक है, आपका जो भी आ, सम है उसको आप बिना देखे सॉल्व करने की कोशिश करो। जब आप बिना देखे सॉल्व करने की कोशिश करोगे ना, लाइक लेट से कि आप आ, आपको एक सम दे दिया किसी ने कि x प्लस वाई का होल स्क्वायर ये वाली चीज़ को यूज करना है, ठीक है, तो अभी एग्जाम आपका जो स्कूल होगा, ठीक है, या फिर आप जहाँ से भी पढ़ रहे हो वहाँ पे वो रिस्पेक्टिव टीचर आपको जरूर पढ़ा रहा होगा कि भाई साहब ऐसा ऐसा करना है। एक बार आपको समझ में आ गया कि हाँ हमारे टीचर ने बता दिया ये ये चीज़ें करनी है, उसके बाद आपको बिना देखे सॉल्व करने की कोशिश करनी है। अगर आप बिना देखे सॉल्व करने की कोशिश करोगे और अगर आप कर लेते हो तो याद रखना एग्जाम में भी आप कर पाओगे। अब एक सम को मिनिमम मैं कहता हूँ तीन से चार बार प्रैक्टिस करना होता है मैथ्स में। अगर आप एक ही बार प्रैक्टिस करोगे तो शायद चांसेस है कि अभी तो आपके लिए हो गया है, लेकिन एग्जाम के टाइम में आप किसी स्टेप पे जाके अटक सकते हो। तो वो मैंने कहा ना कि आपको प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस की जरूरत है। अगर इसकी कमी होगी तो फिर भाई वही हो जाएगा, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। टेस्ट को इग्नोर मत करो। मतलब देखो, अगर आपने कोई <coughs> ऑफलाइन क्लास लगाया होगा तो लोग रेगुलर वीकली टेस्ट लेते होंगे, और अगर आपका क्लास ऐसा है जो कि वीकली टेस्ट नहीं लेता है तो जनाब आप एक सही क्लास में नहीं हो। एटलीस्ट पंद्रह दिन में तो आपके क्लास वाले को टेस्ट लेना ही चाहिए, क्योंकि आप बोर्ड के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है, एंड इट इज इंपॉर्टेंट, ठीक। तो ये एक मतलब इस तरीके से समझो कि आप एक सही क्लास में नहीं जा रहे हो अगर वो रेगुलरली वीकली या पंद्रह दिन पर एटलीस्ट अगर टेस्ट नहीं ले रहा है दो या तीन सब्जेक्ट्स के, कम से कम, कम से कम मैं बता रहा हूँ। वैसे तो आपका महीने भर में हर सब्जेक्ट का एक टेस्ट होना चाहिए जिस भी क्लास में आप जाते हो, तो वो एक अच्छा क्लास है, ठीक है। वो आपके टीचर थोड़े सीरियस है आपके रिजल्ट को लेकर के, क्योंकि उनका भी तो जो बिजनेस है, जो धंधा है, वो ऐसे ही चलेगा। अगर तुम्हारा रिजल्ट अच्छा आएगा तो भी तो अगले साल उनके पास और बेटर एडमिशन आएंगे, समझ रहे हो। यही होता है टेंथ के मार्केट में, चलो मतलब जो क्लास के मार्केट होता है। तो आपको क्या करना है, जो टेस्ट है आपके उसको इग्नोर नहीं करना है, आपको जितना ज़्यादा टेस्ट हो सकता है सॉल्व करने की कोशिश करो, और टेस्ट वगैरह में ना चीटिंग मत करो। हालांकि आपके पास स्कोप ऑफ चीटिंग हो सकता है, लेकिन आप चीटिंग मत करो, क्योंकि अगर आप चीटिंग नहीं करोगे तो आप ईमानदारी से सॉल्व करोगे, ईमानदारी से सॉल्व करोगे तो आपको पता चलेगा कि आप कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। चलो ओके, अगला क्या है, गेट अ गुड टीचर। अब अगर आप किसी अच्छे क्लास में जा रहे हो तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन अगर आप किसी अच्छे क्लास में नहीं जा रहे हो तो माइट भी कि आपके पास एक मैथ्स अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो आप सही टीचर से नहीं पढ़ रहे हो, क्योंकि मैथ्स अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। साइंस जैसा इंटरेस्टिंग है वैसे ही मैथ्स, कोई भी सब्जेक्ट बेसिकली अगर आपको सब्जेक्ट से प्यार नहीं हो रहा है ना तो समझ लो कि आप एक सही टीचर से नहीं पढ़ रहे हो। तो you should get a good teacher, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो आपके गुड टीचर्स कहाँ पे मिल सकता है आपको, ऑफलाइन। अब देखो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो पर्सनल क्लास लगाते हैं वो दो सब्जेक्ट के लिए लगाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, एक मैथ्स और साइंस, बाकी भी सब्जेक्ट के लिए लगाते हैं बच्चे, पर्सनल ट्यूशन्स लेते हैं इसके लिए। तो आप भी चाहो तो आपके एरिया में अगर कोई ऑफलाइन ट्यूशन प्रोवाइड कर रहा है और आपका मैथ्स एकदम ही वीक है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि लेना शुरू कर दो, लेकिन टीचर अच्छा होना चाहिए। लाइक चौदह दिन उस टीचर से पढ़ के देखो, ठीक है। लेट्स से कि टीचर कह रहा है कि दो हज़ार रुपये या फिर मान लेते हैं कि पाँच हज़ार रुपये या फिर लाइक सात हज़ार, आठ हज़ार, जो भी वो टीचर मांग रहा है महीने भर का, ठीक है, उस टीचर से पढ़ के देखो चौदह दिन। अगर आपको लगता है कि टीचर अच्छा पढ़ा रहा है, इंटरेस्ट जाग रहा है तो ठीक है, नहीं तो छोड़ दो, उनका पेमेंट करो और क्लियर करो टीचर को, ठीक है। तो ऑफलाइन ले लो, अगर फिर भी नहीं होता तो यूट्यूब पे ढेरों सारे टीचर पड़े हुए हैं, बहुत सारे टीचर ने बहुत सारा कंटेंट डाल दिया, जो कंटेंट पड़ा हुआ है आप उन पर जा करके देख सकते हो। अगर आप महाराष्ट्र बोर्ड से हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा पवन वाघ सर के पुराने वीडियोस। अब आप बोलोगे भैया आप नए वीडियोस क्यों नहीं दे रहे पवन वाघ सर के? देखो नए का आप इंतजार करोगे, सर लाइव पढ़ाते हैं, ठीक है। अब लाइव में बहुत सारी चीज़ें आज चलती रहती है, लेकिन आपको पढ़ाई करना है। मैं खुद आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि पवन वाघ सर ने जो पुराने वीडियोस लिए थे, क्योंकि अभी सिलेबस नहीं बदला है, तो आप वो पुराने वीडियोस जा करके पढ़ सकते हो। जब सर लाइव लेते हैं तो आप जा करके अपने प्रैक्टिस कर लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप पुराने वीडियोस देख करके अपने सिलेबस को फटाफट फटाफट कवर कर सकते हो। और अगर आप ये चीज़ करने वाले हो तो पवन वाघ सर के चैनल के नीचे कमेंट जरूर करना कि मैंने रिकमेंड किया। चलो आगे बढ़ते हैं। आ, फिर पेड कोर्सेज, बहुत सारे पेड कोर्सेज भी आते हैं। अब जैसे मान लो कि मैं साइंस पढ़ाता हूँ, कल को मैंने एक पेड कोर्स ला दिया, क्योंकि भाई ये जो बिजली है, ये जो पेन है, ये जो चीज़ें हैं, ये जो वीडियो रिकॉर्ड है, उस पर कॉस्ट लगता है, फ्री में तो कुछ होता नहीं है। तो अगर मैंने एक कोर्स ला दिया, लेट से कि मेरा कोर्स है जो आपको एक हज़ार रुपये में मैं दे रहा हूँ, और आपको पता है कि मैं अच्छा साइंस पढ़ाता हूँ, और अगर मैं पेड बनाऊंगा तो और ज़्यादा मेहनत करूँगा ऑफकोर्स, क्योंकि मुझे भी मन होगा ना कि बिके, ठीक है। तो अगर आपको कहीं पे अगर इतने रेंज, जो भी रेंज पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, जो भी आपको मिल रहा है, अगर आपके बजट में है तो कोई पेड कोर्स को ज्वाइन कर लो, साइंस हो या मैथ्स, और वहाँ से आपका काम हो जाएगा। अगर यूट्यूब वीडियोज़ पे डिपेंडेंट हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब आप एक पेड कोर्स लेते हो कहीं से तो आप अकाउंट, जो सामने वाला बंदा है या फिर जो टीचर है, जो भी इंसान है जिसने वो कोर्स बनाया, वो अकाउंटेबल हो जाता है आपके लिए, और वो चाहता है कि आप और स्टूडेंट्स को लाओ, तो वो आपके ऊपर पर्सनल अटेंशन देता है। It's important. तो ये कुछ तरीके हैं मैथ्स में अच्छा स्कोर करने का। अब एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, मेरे मैथ्स के टीचर ने मुझे सिखाया था कि जब भी मैथ्स पढ़ो तो क्वेश्चंस को लिखा करो, ठीक है। क्वेश्चंस को अपने हाथ, मतलब ऐसे क्वेश्चन नहीं, जो भी एक्स वाई जेड जो भी आपका क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को आप लिखो। जब आप क्वेश्चन को लिखते हो तो आपकी आराम आराम से लिखोगे ना तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। एग्जाम में नहीं लिखना है, लेकिन प्रैक्टिस करने के टाइम क्वेश्चन भी लिखना, ये भी एक अच्छी टिप है। और जो मैंने आपको बताया पाँच से दस सम जरूर करना, ठीक है। ओरली मैथ्स को मत पढ़ो, ओरली पढ़ोगे तो दिक्कत हो जाएगी। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा बात। अच्छा, एक और बात कि मैंने आप लोगों के लिए एक छोटा सा कोर्स बनाया है और जो कि बहुत ही प्यारा कोर्स है, and that course is on time management, ठीक है। वो कोर्स टाइम मैनेजमेंट के ऊपर है। इस कोर्स के साथ मैं आपको कुछ चीज़ें और भी दे रहा हूँ, जैसे कि आपको आ, सबसे पहले On-call support मिल जाएगा, ठीक है, मेरा मतलब कि मैं ही आपको पूरी तरीके से मदद करूँगा, जो भी चीज़ें आपको राय मशवरा जो भी चाहिए होगा आपके टिल बोर्ड के एग्ज़ाम या फिर जिस भी क्लास में हो आप, तो मेरा personal mentorship बेसिकली आपको मिल जाएगा, जो मैं पहले सेल किया करता था इस चैनल पे, और उसमें लगभग हंड्रेड प्लस स्टूडेंट्स हैं, तो आपको वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। हर एक बच्चे के पास मेरा नंबर है, एक व्हाट्सएप ग्रुप है, एक टेलीग्राम ग्रुप है, और हम संडे संडे मीटिंग करते हैं, तो आपके पास उसका एक्सेस होगा। साथ ही साथ डेडिकेटेड स्टडी प्लानर एंड बहुत सारी और भी बेनिफिट्स। और ये टाइम मैनेजमेंट का कोर्स ही अपने आप में बहुत अच्छा है। तो इसका जो प्राइस मैंने रखा है that is three hundred and sixty five rupees including all those things, ठीक है। तो आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाके क्लिक करना है और वहाँ से जाकर के आप वो कोर्स को परचेस कर सकते हैं। ओके, अ, किसी भी मेथड से आप पेमेंट कर पाएंगे। जैसे आप पेमेंट करेंगे आपको कोर्स का एक्सेस मिल जाएगा एंड साथ ही साथ विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको मेरा कॉल भी आ जाएगा, तो आपको मेरा नंबर वगैरह भी मिल जाएगा। अ, अपने डिटेल्स को करेक्ट क्लिक करना और टेंशन मत लो, मैं आपको सामने से कॉल बैक कर लूँगा क्योंकि मुझे आपका डेटा मिल जाता है जैसे आप परचेस करते हो, ठीक है। अगर कुछ इनकरेक्ट भी रहा तो हम सही कर लेंगे। तो the link is in the description. वैसे इस कोर्स का जो प्राइस है वो वन थाउजेंड रुपीज़ है, ठीक है। लेकिन अभी इस वीडियो के नीचे जो लिंक है वहाँ से अगर आप चाहते हो तो फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स को, फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स को खाली थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ में मिलेगा। साथ ही साथ आपके बोर्ड के एग्जाम तक मेरा पूरा सपोर्ट है। साथ ही साथ जो मेरा एक क्रैश कोर्स भी मैं लेकर के आऊँगा, ठीक है, हमारे वेबसाइट पे, तो उस क्रैश कोर्स का भी एक्सेस आपको मैं फ्री ऑफ कॉस्ट दे दूंगा, जो लोग भी हमारे पर्सनल मेंटरशिप वाले प्रोग्राम में होंगे, जिसका एक्सेस मैं भी आपको दे रहा हूँ। और <laughs> इसके अलावा मेमोरी टेक्निक्स के ऊपर भी मैं एक कोर्स लाने वाला हूँ, तो उससे भी आपको हैवी डिस्काउंट या फिर वो कोर्स का भी एक्सेस आपको फ्री में मिल जाएगा। और इस कोर्स का प्राइस कहीं भी नहीं तो मैं पच्चीस सौ से ऊपर ही रखूँगा, क्योंकि इतना वर्थ का है। अगर ऐसा दो रुपये में बांटने लगे तो नहीं चलता ना, क्योंकि मैंने कहा ना कि I do have a family, I do have a life, और ऐसा तो नहीं है कि मैं किसी से भीख मांग रहा हूँ, राइट। मैं मेहनत कर रहा हूँ और उसके बदले मैं आपको मांग रहा हूँ, एंड इट्स योर चॉइस। मेरी भी एक फैमिली है जिसको मुझे चलानी है। आई होप कि आप लोग समझोगे एंड आप लोगों में से जिनको भी इंटरेस्ट है ये कोर्स जरूर परचेस करना, क्योंकि इसके साथ मैं बहुत सारी चीज़ें आपको एज अ गिव अवे दे रहा हूँ। तो link is in the description. और Maths को इस तरीके से आप पढ़ सकते हो, जो भी मैंने आपको बताया ये सच में हेल्पफुल होता है, इसने मुझे हेल्प किया है। आज तक मैं Maths में फेल नहीं हूँ और हमेशा अच्छे नंबर ही लेकर के आया हूँ मैं। Thank you so much, have a good day, check out the link in the description. Happy learning.